नमस्कार, आप देख रहे हैं हर खबर और मैं हूं आपके साथ जागृति खंतवाल। रुक कर लेते हैं इस वक्त की बड़ी खबर की ओर। बड़ी और अहम जानकारी बालोद से, बीजेपी जिला महामंत्री का बेटा गिरफ्तार, शराब की तस्करी करते किया गया गिरफ्तार। पानी पाउच की बोरी में भरकर ले जा रहा था शराब। बालोद के लोहरा थाना क्षेत्र का ये मामला आपको बता रहे हैं, जहां पर बीजेपी जिला महामंत्री का बेटा शराब की तस्करी करते हुए गिरफ्तार किया गया। ये बड़ी और अहम जानकारी बालोद से। तो ये आपको बता दें कि पानी पाउच की बोरी में भरकर ले जा रहा था शराब। बालोद के लोहरा थाना क्षेत्र का ये पूरा मामला बताया जा रहा है। तो ये बड़ी और अहम खबर बालोद से आपको बता रहे हैं, जहां पर बीजेपी जिला महामंत्री का बेटा शराब की तस्करी करते हुए गिरफ्तार किया गया है। तो वहीं आपको बता दें कि पानी पाउच की बोरी में भरकर शराब ले जा रहा था और वहीं बालोदा के लोहरा थाना क्षेत्र का ये पूरा मामला बताया जा रहा है। पुलिस ने आरोपी को गिरफ्तार कर लिया है। छत्तीसगढ़ के जांजगीर चांपा में कुर्मी धर्मशाला के भवन का लोकार्पण एक अगस्त को सी एम भूपेश बघेल करेंगे, जिसको लेकर जांजगीर चांपा जिले के कलेक्टर तारण प्रकाश सिन्हा और पुलिस अधीक्षक विजय अग्रवाल जगह का निरीक्षण करने पहुंचे। इस दौरान कुर्मी धर्मशाला के प्रदेशाध्यक्ष छोटे लाल कश्यप और कुर्मी धर्मशाला के सभी पदाधिकारी समेत कई अधिकारी वहां पर मौजूद रहे। तो ये तस्वीरें भी आप देख सकते हैं, जहां पर कुर्मी धर्मशाला के भवन का लोकार्पण किया जाएगा। तो वहीं सी एम भूपेश बघेल इसका लोकार्पण करेंगे और एक अगस्त को भवन का लोकार्पण होगा। इससे पहले सभी तैयारियों का वहां पर जायजा लिया जा रहा है, निरीक्षण किया जा रहा है। छत्तीसगढ़ विधानसभा के अध्यक्ष डॉक्टर चरणदास महंत ने नगर पंचायत पेंड्रा में हाई स्कूल स्विमिंग पूल के सामने अपने पिता स्वर्गीय बिसाहू दास महंत की मूर्ति का अनावरण किया। आपको बता दें कि स्वर्गीय बिसाहू दास महंत एक कुशल राजनीतिज्ञ थे और वो अविभाजित मध्य प्रदेश के प्रथम मंत्रिमंडल में मंत्री भी रहे थे। डॉक्टर महंत ने इस अवसर पर जिले में लगभग तीन करोड़ रुपए की लागत से किए जाने वाले निर्माण कार्यों का भी लोकार्पण एवं भूमि पूजन किया। इस अवसर पर पद्मश्री से सम्मानित भारती बंधु द्वारा कबीर भजन का भव्य कार्यक्रम भी किया गया। इस कार्यक्रम में प्रदेश सरकार के कई आला अधिकारी मौजूद थे।
के हजारों की उपस्थिति में ये भव्य कार्यक्रम आयोजित किया गया और इस कार्यक्रम में स्वर्गीय बिसाहू दास महंत जी की प्रतिमा, आदमकद प्रतिमा लगाई गई है, जो हमारे छत्तीसगढ़ के स्वप्नदृष्टा, आपके बांगो बांध के स्वप्नदृष्टा रहे। उनकी प्रेरणा से आज हम लोग छत्तीसगढ़ सरकार में काम कर रहे हैं।
नगर पालिका के अध्यक्ष जलान जी का बहुत बहुत आभारी हूँ। माननीय जय सिंह जी जो प्रभारी मंत्री, उनका आभारी हूँ और यहाँ के उन तमाम साथियों का बहुत बहुत ऋणी हूँ, रहूँगा, जिन्होंने मेरे पिताजी के स्मृति को अक्षुण्ण रखने का प्रयास किया है। ऐसे व्यक्तियों के प्रतिमा के हमारे सामने होने से हम लोग उसी की तरह आचरण करने, उसी की तरह व्यवहार करने की।
रुक करते इस वक्त की बड़ी खबर की ओर। बिलासपुर से बड़ी और अहम जानकारी, आर पी एफ की बड़ी कार्रवाई देखने को मिली। एक युवक को कई नाबालिगों के साथ पकड़ा गया है। तो नाबालिगों को लेकर झारखंड से कर्नाटका आरोपी जा रहा था। हावड़ा मुंबई एल टी टी एक्सप्रेस से लेकर जा रहा था युवक। तो बच्चों को छुड़ाकर बाल कल्याण समिति के सुपुर्द किया गया है और बच्चों को मजदूरी के लिए ले जाया जा रहा था कर्नाटका। तो ये बड़ी और अहम जानकारी आपको बता दें, जहां पर बिलासपुर आर पी एफ ने एक युवक को मानव तस्करी मामले में पकड़ा है। तो वहीं आपको बता दें कि नाबालिगों को हावड़ा मुंबई एल टी टी एक्सप्रेस से कर्नाटका लेकर ये आरोपी जा रहा था और बच्चों को छुड़ाकर बाल कल्याण समिति के सुपुर्द कर दिया गया है। तो बिलासपुर से बड़ी और अहम खबर, आर पी एफ की बड़ी कार्रवाई देखने को मिली है। युवक को कई नाबालिगों के साथ पकड़ा गया है। तो नाबालिगों को लेकर कर्नाटका ये जा रहा था और जहां पर इनसे बता दें कि बाल मजदूरी का काम करवाने की बात सामने आ रही है। तो वहीं आपको बता दें कि एक युवक को नाबालिग के साथ नाबालिगों के साथ पकड़ा गया है और अब बच्चों को छुड़ाकर बाल कल्याण समिति के सुपुर्द कर दिया गया है। धमतरी जिले की सिहावा नगरी से विधायक डॉक्टर लक्ष्मी ध्रुव के खिलाफ कोर्ट के आदेश पर थाने में एफ I R दर्ज की गई है। मामला दो हज़ार दस से लेकर दो हज़ार अठारह के बीच का है। विधायक डॉक्टर लक्ष्मी ध्रुव पर धोखाधड़ी के आरोप है, जिस पर केस दर्ज कर लिया गया है। आपको बता दें कि ये पुरई उतई स्थित Garv institute of management and technology में डायरेक्टर बनने का झांसा देकर तेईस लाख पच्चीस हजार रुपए की ठगी करने का आरोप है। सिहावा विधायक के खिलाफ दुर्ग न्यायालय ने मामला दर्ज करने का आदेश दिया है। तो धमतरी से खबर आपको बता रहे हैं, जहां पर कांग्रेस विधायक पर चार सौ बीस का मामला दर्ज किया गया है। और आपको बता दें कि Garv institute of management and technology में डायरेक्टर बनाने का झांसा देकर तेईस लाख पच्चीस हजार रुपए की ठगी करने का आरोप इन पर लगा है।
रायगढ़ जिले के धर्मजयगढ़ के वन मंडल क्षेत्र में हाथियों का आतंक जारी है। आपको बता दें कि जंगली हाथियों द्वारा फसल, मकान और सामग्री का नुकसान रोजाना किया जा रहा है, जिसे लेकर प्रभावित क्षेत्रवासियों भय साथ जीने को मजबूर है और प्रशासन इस ओर कोई ध्यान नहीं दे रहा है। तो धर्मजयगढ़ से खबर आपको बता दें, जहां पर हाथियों ने उत्पात मचाया तो कई घर से तबाह कर दिए गए हैं, फसलें तबाह हुई हैं और ऐसे में जो लोग हैं वो भी अब डर के साए में जीने को मजबूर हो चुके हैं। तो प्रशासन इस ओर कोई ध्यान नहीं दे रहा है। तो ये खबर आपको बता रहे हैं जहां पर हाथियों के आतंक से लोग परेशान हैं। तो वही लोगों का कहना है कि वनमंडल क्षेत्र में हाथियों का आतंक जारी है और आपको बता दें कि जंगली हाथियों द्वारा फसल, मकान और सामग्री का नुकसान रोजाना किया जा रहा है। तो वहीं जिसे लेकर प्रभावित क्षेत्रवासी भय के साथ जीने को मजबूर हैं। तो प्रशासन इस ओर कोई ध्यान नहीं दे रहा है। खबर अंबिकापुर से, जहां सरगुजा के हाई सेकेंडरी स्कूल परसा में छात्रों से छेड़छाड़ करने के मामले में ए बी वी पी के कार्यकर्ता छात्र को लेकर कलेक्ट्रेट पहुंचे, जहां ए बी वी पी के कार्यकर्ता और छात्रा के परिजनों की बहस हुई। परिजनों का आरोप है कि बिना सूचना दिए ये हमारी बच्ची को यहां लेकर आए हैं, जिसके बाद पुलिस ने परिजनों की शिकायत पर ए बी वी पी के पदाधिकारियों को हिरासत में ले लिया और कोतवाली पुलिस जांच में जुट गई है। आपको बता दें कि हाई सेकेंडरी स्कूल परसा में छात्रा से छेड़छाड़ करने का मामला सामने आया है और जिसके बाद परिजनों की शिकायत करने पर आरोपी शिक्षक को पुलिस ने न्यायिक रिमांड में लेकर न्याय न्यायालय में पेश किया था। तो ये खबर आपको बता दें जहां पर छेड़छाड़ के मामले में ए बी वी पी के कार्यकर्ताओं ने जहां छात्रा को लेकर कलेक्ट्रेट पहुंचे, तो वहीं ए बी वी पी के कार्यकर्ता और छात्रा के परिजनों के बीच बहस हो गई। परिजनों का आरोप है कि बिना सूचना दिए ये हमारी बच्ची को यहां लेकर आए हैं, जिसके बाद पुलिस ने परिजनों की शिकायत पर ए बी वी पी के पदाधिकारी को हिरासत में लिया और कोतवाली पुलिस जांच में जुट गई है। तो वहीं आपको बता दें कि हाई सेकेंडरी स्कूल परसा में छात्रा से छेड़छाड़ करने का मामला सामने आया था और जिसके बाद परिजनों की शिकायत करने पर आरोपी शिक्षक को पुलिस ने न्यायिक रिमांड में लेकर न्यायालय में पेश किया था।
मेरे बेटी को रोपा जगाने के बाद घर में आया तो मेरी बेटी को देख खोजा, फोन लगाया तो बोले कि यहाँ अंबिकापुर ले गए हैं कल एस पी ऑफिस में, पता नहीं।
कौन लोग ले गए? फिर क्या किया?
तो वो सी आर पी एफ वाले आदमी हैं कह के ले आए वो लोग। इसके बाद हम लोग चल चलते हैं लेने के लिए, ऐसे बोले।
तो आप यहाँ सरपंच को लेके आए थे?
हाँ, सरपंच को लेके आए।
क्या फिर यहाँ आने के बाद क्या पता चला?
फिर यहाँ आने के बाद क्या पता चला?
बिहाने वही हमारे भतीजो वहाँ है तो ओकर जब फोन लगाए तो अंबिकापुर कोई ले आए, इसे कल अधिकारी हैं बोल के ले आई नहीं।
ये विगत दिनों अभी एक एफ I R हुई थी परसा शासकीय स्कूल में, एक बच्ची है उसके द्वारा कि उसके साथ छेड़छाड़ की घटना वहीं के स्कूल में पढ़ाने वाले एक अध्यापक द्वारा की गई है। इसको लेकर कुछ लड़की, कुछ नाबालिग जो बच्चियां हैं उनको लेकर एक युवा भी कुछ संगठन के सदस्य आए हुए थे और बाद में ये विवाद इस बात को लेकर शुरू हुआ था कि जो उनके परिजन हैं, जो बच्चियों के परिजन हैं, वो उनकी बिना जानकारी के उनको लाया गया था, जिसको लेकर यह विवाद की स्थिति पैदा हुई थी, जिसे अभी जाकर वहां पर उनको समझाया गया है। पर इसमें परिजन।
बलरामपुर जिले के राजपुर थाना क्षेत्र के ग्राम पंचायत ओकरा से नाबालिग लड़की के अपहरण और उससे दुष्कर्म करने के मामले में आरोपी के सहयोगी दोस्त को पुलिस ने रायगढ़ के तराई माल से गिरफ्तार किया है। इस मामले में पुलिस इससे पहले तीन आरोपियों को जेल भेज चुकी है। वहीं आपको बता दें कि आरोपी का नाम तुलसी शर्मा है और वो रायगढ़ जिले के तराई माल में रहकर काम करता है। नाबालिग लड़की के अपहरण और दुष्कर्म का मुख्य आरोपी बबलू सोनवानी जब पीड़िता का अपहरण कर ले गया था तब इस आरोपी ने उसका सहयोग किया था। तो पुलिस ने अब नाबालिग से दुष्कर्म करने के मामले में जहां आरोपी का सहयोग करने वाले युवक को गिरफ्तार कर लिया है, तो वहीं आपको बता दें कि पुलिस मुख्य आरोपी की तलाश में जुटी हुई है। बलरामपुर से खबर आपको बता रहे जहां पर पुलिस की गिरफ्त में आरोपी आ चुका, तो वहीं पहले भी तीन आरोपी इस मामले में गिरफ्तार हो चुके हैं। तो इस मामले में पुलिस जहां तीन आरोपियों को जेल भेज चुकी है, तो वही आरोपी का नाम तुलसी शर्मा है और वो रायगढ़ जिले के तराईमल में रहकर काम करता है। नाबालिग लड़की के अपहरण और दुष्कर्म का मुख्य आरोपी बबलू सोनवानी जब पीड़िता का अपहरण कर ले गया था तब इस आरोपी ने उसका सहयोग किया था, जिसके बाद पुलिस ने इस पूरे मामले की जांच शुरू करी और इसमें जो मुख्य आरोपी है वो अभी भी गिरफ्तार नहीं किया गया। हालांकि उसके सहयोगी आरोपी को पुलिस ने गिरफ्तार कर लिया है।
जांजगीर चांपा जिले के बाराद्वार मस्ती बस्ती में मुक्ति धाम में शव के दाह संस्कार को लेकर दो पक्षों में विवाद हो गया। बताया जा रहा है कि बारह द्वार बस्ती में निवासी युवक प्रदीप पाटले की मौत हो गई थी और पोस्टमार्टम के बाद शाम को अंतिम संस्कार किया जा रहा था। तो मगर बारिश की वजह से अंतिम संस्कार में बाधा उत्पन्न हो रही थी और इस वजह से मृतक के परिजनों और समाज के लोगों ने गांव में मौजूद दूसरे समाज के शेड युक्त शवदाह गृह में अंतिम संस्कार की प्रक्रिया प्रारंभ कर चिता को आग भी लगा दी। लेकिन जब दूसरे समाज के लोगों ने अपने समाज के शवदाह गृह में अन्य समाज के द्वारा अंतिम संस्कार की बात सुनी तो वो इकट्ठा हो गए और हंगामा करते हुए मृतक का शव जलती हुई चिता से बाहर निकाल दिया गया। वहीं आपको बता दें कि जिसके बाद दूसरे पक्ष भी आक्रोशित हो गया और उसने शव को सड़क पर रखकर चक्का जाम कर दिया। हंगामे की सूचना मिलने पर पहुंची पुलिस ने कार्रवाई करते हुए तीन लोगों को गिरफ्तार कर लिया। वहीं मामले की जांच शुरू कर दी गई है। जांजगीर चांपा से खबर आपको बता रहे हैं, जहां पर बारह द्वार बस्ती में मुक्तिधाम में शव के दाह संस्कार को लेकर दो पक्षों में विवाद हो गया। तो बताया जा रहा है कि बारह द्वार बस्ती में निवासी युवक प्रदीप पाटले की मौत हो गई थी और पोस्टमार्टम के बाद शाम को अंतिम संस्कार किया जा रहा था, मगर बारिश की वजह से अंतिम संस्कार में बाधा उत्पन्न हो रही थी और इस वजह से मृतक के परिजनों और समाज के लोगों ने गांव में मौजूद दूसरे समाज के शेड युक्त शवदाह गृह में अंतिम संस्कार की प्रक्रिया प्रारंभ कर चिता को आग भी लगा दी। लेकिन जब दूसरे समाज के लोगों ने अपने समाज के शवदाह गृह में अन्य समाज के द्वारा अंतिम संस्कार की बात सुनी तो वो इकट्ठा हो गए और हंगामा करते हुए मृतक का शव जलती हुई चिता से बाहर निकाल दिया, जिसके बाद दूसरा पक्ष भी आक्रोशित हो गया और उसने शव को सड़क पर रखकर चक्का जाम कर दिया। हंगामे की सूचना मिलने पर पहुंची पुलिस ने कार्रवाई करते हुए तीन लोगों को गिरफ्तार कर मामले की जांच शुरू कर दी है। बलरामपुर के चलगली पुलिस की टीम को सफलता हाथ लगी है। पुलिस ने रनहत गांव में नंगी तलवार लेकर लोगों को डरा धमका रहे युवक को गिरफ्तार किया है और उसके पास से तलवार को जब्त कर लिया है। पुलिस ने बताया कि आरोपी शुभम जायसवाल सड़क में घूम घूम कर लोगों को तलवार लहराते हुए डरा रहा था। जानकारी मिलने के बाद पुलिस की टीम कोई अनहोनी न हो इसके लिए तत्काल घेराबंदी कर आरोपी को गिरफ्तार किया है। तो बलरामपुर से खबर आपको बता दें, जहां पर सरेआम तलवार को ले रहे लेकर घूम रहे एक युवक को पुलिस ने गिरफ्तार किया है। तो वहीं आपको बता दें कि पुलिस ने रनहत गांव में तलवार लेकर लोगों को डरा धमका रहे युवक को गिरफ्तार किया है और उसके पास से तलवार को भी जब्त कर लिया है। पुलिस ने बताया कि आरोपी शुभम जायसवाल सड़क में घूम घूम कर लोगों को तलवार लहराते हुए डरा रहा था। जानकारी मिलने के बाद पुलिस मौके पर पहुंची और इससे पहले कि कोई अनहोनी हो, पुलिस ने घेराबंदी कर आरोपी को गिरफ्तार कर लिया है। कवर्धा के बोडला थाना पुलिस को बड़ी कामयाबी मिली है। पुलिस ने छह अंतर्राज्यीय तस्करों को सतहत्तर दशमलव आठ सौ ग्राम किलो गांजा की तस्करी करते हुए गिरफ्तार किया है, जिसकी कीमत सात लाख अठहत्तर हजार छह सौ रुपए बताई जा रही है। तो वहीं तस्करी में इस्तेमाल की गई गाड़ी और मोबाइल फोन भी पुलिस ने जब्त कर लिया है। आपको बता दें कि बोडला थाना पुलिस को मुखबिर ने रायपुर से जबलपुर की ओर जा रही सफेद गाड़ी में गांजे गांजा भरा होने की सूचना दी थी और वहीं अवैध मादक पदार्थ को उड़ीसा से राजस्थान बेचने के लिए ले जाया जा रहा था। फिलहाल पुलिस ने आरोपियों के खिलाफ एन डी पी एस act के तहत मामला दर्ज कर जुडिशनल रिमांड पर जेल भेज दिया है। तो कवर्धा से खबर आपको बता रहे हैं, जहां पर पुलिस को बड़ी कामयाबी मिली है। पुलिस ने छह नशा तस्करों को गिरफ्तार किया है। तो साथ ही आपको बता दें कि इन नशा तस्करों के पास से सतहत्तर किलो आठ सौ साठ ग्राम गांजा भी बरामद किया गया और जिसकी कीमत सात लाख अठहत्तर हजार छह सौ रुपए बताई जा रही है। साथ ही पुलिस ने तस्करी में इस्तेमाल की गई गाड़ी और मोबाइल फोन भी जब्त कर लिया है। तो आपको बता दें कि बोडला थाना पुलिस को मुखबिर ने रायपुर से जबलपुर की ओर जा रही सफेद गाड़ी में गांजा भरे होने की सूचना दी थी। तो वहीं अवैध मादक पदार्थ को उड़ीसा से राजस्थान बेचने के लिए ले जाया जा रहा था और फिलहाल पुलिस ने आरोपियों के खिलाफ एन डी पी एस act के तहत मामला दर्ज कर जुडिशनल रिमांड पर जेल भेज दिया है।
अवैध मादक पदार्थों के विरुद्ध लगातार कार्रवाई की जा रही है। इसमें जिला कवर्धा अंतर्गत थाना बोड़ला में नेशनल हाईवे की चेकिंग के दौरान थाना प्रभारी और उनकी टीम को एक वाहन टाटा टिगोर मिला था, जिसमें छह व्यक्ति थे और पीछे अवैध सामान रखा हुआ था। चेकिंग करने पर अलग अलग तिरालीस पैकेट में लगभग अठहत्तर किलोग्राम गांजा इसमें प्राप्त हुआ है, जिसमें विधि अनुसार कार्रवाई।
कवर्धा के पंडरिया कुकदूर मुख्य सड़क पर एक भीषण सड़क हादसा हो गया। आपको बता दें कि एक ट्रक की चपेट में आने से वृद्ध महिला की मौत हो गई। तो वह इस घटना की सूचना पुलिस को दी गई और घटनास्थल पर पहुंचे पुलिस ने मृतका के शव को कब्जे में लेकर पोस्टमार्टम के लिए भेज दिया और आगे की कार्रवाई शुरू कर दी है। तो कवर्धा से खबर आपको बता दें, जहां पर तेज रफ्तार ट्रक ने आ, एक बुजुर्ग महिला को टक्कर मार दी। तो वहीं इस हादसे में बुजुर्ग महिला की मौत हो गई। तो वहीं आपको बता दें कि पुलिस ने शव को पोस्टमार्टम के लिए भेज मामले की जांच शुरू कर दी है। तो कवर्धा से खबर आपको बता दें, जहां पर एक ट्रक ने बुजुर्ग महिला को टक्कर मार दी। तो वहीं आपको बता दें कि इस हादसे में बुजुर्ग महिला की मौत हो गई। तो ट्रक की चपेट में आने से जहां बुजुर्ग महिला की मौत हो गई, तो वहीं इस घटना की सूचना पुलिस को दी गई और पुलिस ने मृतका के शव को कब्जे में लेकर पोस्टमार्टम के लिए भेज दिया और आगे की कार्रवाई शुरू कर दी। तो कवर्धा के पंडरिया कुकदूर मुख्य सड़क पर यह भीषण सड़क हादसा हुआ है। बलरामपुर जिले के बहियों पुलिस की टीम ने मानसिक रूप से विक्षिप्त लड़की का अपहरण करने के मामले में दो आरोपियों को गिरफ्तार किया है। दोनों आरोपी गलत नियत के इरादे से लड़की का अपहरण कर ले जा रहे थे, लेकिन ग्रामीणों की सूझबूझ से आरोपी लड़की को छोड़कर भाग निकले। आपको बता दें कि मामले में पीड़िता की मां की रिपोर्ट पर पुलिस की टीम ने दोनों आरोपी छेरतू और ब्रजलाल को गिरफ्तार कर लिया है। पुलिस ने बताया कि मानसिक रूप से विक्षिप्त लड़की गांव में घूमती रहती थी और शाम को घर वापस आ जाती थी, लेकिन चौबीस तारीख को वो घर नहीं लौटी, जिसके बाद पीड़िता की मां ने खोजबीन शुरू की। तो वहीं गांव के ही छेरतू और ब्रजलाल पीड़िता को अपने साथ मोटरसाइकिल में बिठा कर ले जा रहे थे। तभी गांव के एक अन्य व्यक्ति ने दोनों आरोपियों से पूछताछ शुरू की, जिसके बाद आरोपी पीड़िता को वहीं छोड़कर भाग गए। वहीं पुलिस ने दोनों आरोपियों को गिरफ्तार कर लिया है और इस पूरे मामले की जांच शुरू कर दी है। राजनांदगांव के इमाम चौक में फ्लाईओवर के नीचे कांग्रेस कमेटी ने ई डी और पी एम मोदी के खिलाफ एक दिवसीय धरना प्रदर्शन किया। प्रदर्शनकारियों का कहना है कि केंद्र की नरेंद्र मोदी सरकार बेवजह सोनिया गांधी और राहुल गांधी को परेशान कर रही है, जो कि बिल्कुल गलत है। आपको बता दें कि इस मौके पर कांग्रेस अध्यक्ष कुलबीर सिंह छाबड़ा, जिला कांग्रेस कमेटी के अध्यक्ष पदम सिंह कोठारी, महिला अध्यक्ष रोशनी सिन्हा सहित कई नेता कार्यकर्ता शामिल हुए। तो राजनांदगांव से खबर आपको बता रहे हैं, जहां पर कांग्रेस ने प्रदर्शन किया, तो वहीं ई डी के खिलाफ ये प्रदर्शन किया गया। आपको बता दें कि सोनिया गांधी से पूछताछ को लेकर ये प्रदर्शन किया गया। तो साथ ही साथ केंद्र सरकार और पर आरोप लगाते हुए उन्होंने कहा कि केंद्र सरकार सरकारी एजेंसियों का दुरुपयोग कर रही है।
राजनांदगांव में जिला कार्यालय के सामने छत्तीसगढ़ अधिकारी कर्मचारी फेडरेशन के आह्वान के तीसरे दिन कर्मचारियों ने मुख्यमंत्री भूपेश बघेल को नाटकीय अंदाज में जगाने का प्रयास किया। कर्मचारी बने काका और मुख्यमंत्री भूपेश बघेल का निवास स्थान में होने वाले दिनचर्या को नाटक के माध्यम से बताया गया। प्रदर्शन कर रहे कर्मचारियों का कहना था कि वो महंगाई भत्ता और अन्य कई मुद्दों को लेकर एक लंबे समय से प्रदेश सरकार से गुहार लगा रहे हैं, लेकिन इसके बाद भी उनकी समस्याओं पर ध्यान नहीं दिया जा रहा है। अगर उनकी मांगों को नहीं माना गया तो पच्चीस जुलाई से उनतीस जुलाई तक कर्मचारी लामबंद होकर हड़ताल पर जाने के लिए बाध्य होंगे।
हम नाटकीय अंदाज में मुख्यमंत्री से अपने कर्मचारियों के तहत और जनता के तहत ऐसा संदेश देना चाहते हैं कि जो भी घटना होती है मुख्यमंत्री निवास में, उसकी वास्तविकता हमने आपके सामने रखा है कि कर्मचारियों से कैसे बात किया जाता है, अपने विधायकों से कैसे बात किया जाता है, किसानों से कैसे बात किया जाता है। इसको हमने नाटक रूप में परिवर्तित करके हमारे कर्मचारी बंधुओं को दिखाया है।
कर्मचारी अधिकारी फेडरेशन पूरे छत्तीसगढ़ में दिनांक पच्चीस तारीख से आज तीसरे दिन भी आंदोलनरत है। पूरे प्रदेश में ब्लॉक, तहसील, जिला स्तर पर भारी आक्रोश कर्मचारियों के द्वारा सरकार के प्रति प्रदर्शित किया जा रहा है। हमने नारों के माध्यम से भी संदेश देने का प्रयास किया। प्रदेश की सरकार को जगाने के लिए आज हमारे कर्मचारी भाइयों ने एक बहुत ही जागरूकता लाने का प्रयास नाटक।
बुलेटिन फिलहाल के लिए बस इतना ही। आप देखते रहिए हर खबर।